नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से आप ही के चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बॉटनी के टॉपिक को कंटिन्यू करने वाले हैं। पिछले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को प्लीहा तिलित तक बता दिया था कि उसे आरबीसी का कब्र क्यों कहा जाता है, है ठीक है, इतना सब कुछ बता दिया था। आज सेल्स में ही आज हम आगे देखने वाले हैं। जैसे कि प्रोटीन फैक्ट्री हम लोग हम हमने जाना था कि ribosome को कहा जाता है, ठीक है, तो वहीं से आज कंटिन्यू करने वाले हैं। ये देखिए, प्रोटीन प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहा जाता है दोस्तों? ribosome, ठीक है। और प्रोटीन फैक्ट्री ribosome को कहा जाता है क्योंकि ये प्रोटीन को जो है बनाता भी है और स्टोर करके भी रख लेता है, ठीक है, कुछ समय के लिए जब आपातकालीन परिस्थिति पड़ती है। तो देखिए ribosome जो है ना दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, ribosome टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है क्या, एट्टी सेवेंटी एस, और दूसरा होता है क्या, एट्टी एस, ठीक है। ये सेवेंटी एस जो होता है ये थोड़ा सा हल्का होता है, ठीक है, ये ऊपर की ओर तैर तैर जाता है, और ये एट्टी एस जो होता है ये भारी होता है, ये नीचे की ओर नीचे की ओर जा कर के तल में बैठ जाता है, ठीक है। और ये जो है एट्टी एस ज़्यादा ज़्यादा अधिक मात्रा में प्रोटीन बनाता है, जिसे ज़्यादा मेहनत वाले को ज़्यादा ज़रूरत प्रोटीन की होती है, तो उन लोगों के लिए क्या है कि एटी एस प्रोटीन की आवश्यकता होती है। तो एटी एस में आते हैं कौन, हम आएंगे, ठीक है, जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, जितने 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 जिनको भी प्रोटीन की ज़रूरत ज़्यादा है वो सारे जो हैं एटी एस में आएंगे। और सेवेंटी एस में जो है छोटे छोटे वायरस वगैरह आएंगे जिसे हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं, तो उसमें जो है सेवेंटी एस आएंगे। यहाँ पर एस जो है ये बता रहा है सेडिमेंट्री कोफिशिएशन को, ठीक है। तो सेडिमेंट्री कोफिशिएशन मतलब कि लैब में जब टेस्ट किया जाता है ट्यूब टेस्ट ट्यूब में, तो उसे हम कहते हैं क्या, सेडिमेंट्री, नीचे जो बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये उसी को हम बताता है सेडिमेंट्री को। और ये वाला जो है ये अधिक प्रोटीन बनाएगा, ठीक है, अधिक प्रोटीन बनाएगा, क्यों बनाएगा, किसके लिए बनाएगा, हमारे लिए बनाएगा, अधिक प्रोटीन बनाएगा, ठीक है, अधिक प्रोटीन बनाता है ये। और एस जो है सेडिमेंट्री कोफिशिएशन को बताता है। एटी एस जो है ये वजनदार होते हैं, टेस्ट ट्यूब में नीचे की ओर बढ़ जाते हैं, और हम में जो है ये एटी एस वाले ही पाए जाते हैं, ठीक है। और सेवेंटी एस वाले जो हैं वो बैक्टीरिया, पैरासाइट्स, वायरसेस जो हमको नंगी आंखों से दिखाई नहीं पड़ते हैं उनमें पाए जाते हैं, ओके। जिस तरह हमें कार्य करने में सेल्स वगैरह अच्छे गुणवत्तापूर्वक पाए जाते हैं, उसी प्रकार से पौधों में किस प्रकार से पाए जाते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा इंट्रो देखेंगे क्योंकि जब बॉटनी पढ़ेंगे तब इसके बारे में अच्छे से जानेंगे। पौधों में पौधों में क्या होता है, ठीक है, जो सिर्फ पौधों में ही होगा वो क्या होगा दोस्तों, plastid, ठीक है, क्या होगा, plastid.
P L A S T I D plastid, ठीक है। इसे हिंदी में क्या कहा जाता है दोस्तों, लवक। और ये लवक जो है ये सिर्फ और सिर्फ पादपों में ही पाए जाएंगे, plant cells में ही ये केवल उपस्थित रहेंगे। और ये कुछ टाइप्स के होते हैं, कुछ प्रकार के होते हैं, जिनमें से पहला क्या आता है दोस्तों, पहला आएगा इसमें chloroplast. ये सब पाँच सिक्स सेवन से ही सब पढ़ पढ़ते आ रहे हैं क्लो, chloroplast क्या है, ठीक है। chloroplast सभी को पता है कि chloroplast के कारण ही जो है पौधों में हरा रंग, पौधों के पत्तियों में या फिर टहनियों में या फिर पौधों में कहीं पर भी यदि हरे हरा रंग दिखाई पड़ता है तो वो क्या है, chloroplast का ही कारण होता है, ठीक है। इससे हरा रंग होता है और इसी से जो है पेड़ पौधे अपना भोजन भी बनाते हैं। भोजन कैसे बनाते हैं दोस्तों, फोटोसिंथेसिस के द्वारा, ठीक है। फोटो फोटोसिंथेसिस के द्वारा पौधे क्या करते हैं कि अपना भोजन बना करके स्टोर कर लेते हैं खुद में, ठीक है। और फिर दूसरे नंबर पे क्या आता है दोस्तों, ये leucoplast, ठीक है, leucoplast. और leucoplast को क्या कहा जाता है दोस्तों, हरित लवक, ठीक है। इसे क्या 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 कहा जाएगा, हरित लवक, सॉरी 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 हरित लवक तो इसे कहा जाएगा chloroplast. इसी कारण जो है हरा रंग आता है। इसे कहा जाता है दोस्तों अवर्णित, ठीक है, अवर्णित, अवर्णित। वर्ण का मतलब होता है क्या, रंग, अ का मतलब हो जाएगा नहीं, ठीक है। तो इसमें रंग इसमें नहीं होंगे, इसके कारण जो है रंग नहीं होगा। ये जो है पौधों में टेम्पररी जो है भोजन जमा करने का काम करते हैं, ठीक है, टेम्पररी रूप से। क्यों करते हैं टेम्परेरी रूप से भोजन जमा? ये टेम्पररी रूप से पौधों में भोजन जमा क्यों करते हैं? ये या तो जड़ में, या तो तनों में, या तो फिर कहीं टहनियों में गांठ के रूप से जगह जगह जो है ये भोजन को अपने अंदर जो है जमा करके रख लेते हैं। क्यों? क्योंकि पतझड़ के मौसम में जब सारे पत्ते जब झड़ जाते हैं तो उसमें जो है chloroplast प, प, पत्तों में ख़त्म हो जाता है, जिसके कारण से ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं और भोजन जो है तत्काल नहीं बना पाते हैं। तो ये क्या है कि टेम्पररी रूप से ये क्लोरो अवर्णित लवक के कारण, leucoplast के कारण जो है अपना भोजन स्टोर करके रख लेते हैं टहनियों में, तनों में, जड़ों में, और वो जो है पतझड़ में उनके काम आता है। नाम को क्या है कि इंग्लिश में ही याद करके करते हुए चलना है, ठीक है, chloroplast, क्योंकि leucoplast को आप रखे जाएंगे, याद रखे जाएंगे अवर्णित, तो पूछ देगा कि पौधों में अस्थायी रूप से भोजन जमा होता है उसका क्या कारण है, तो उसमें दे देगा leucoplast, हिंदी में भी ऐसे लिख देगा leucoplast और इंग्लिश वाले में भी लिख देगा ऐसे leucoplast. खोजते रह जाएंगे कि अवर्णित लवक कहाँ है, तो इंग्लिश नेम ही याद करके रखना है, ठीक है। और एक पाया जाता है दोस्तों आखिरी chromoplast, ठीक है, क्रोमो, chromoplast. ये क्रोमो का अर्थ भी जो है ये कलर से ही है, ठीक है। इस ऐसा कोई एप्लीकेशन भी आता है, क्रोमा मतलब या फिर क्रोमो मतलब हो जाता है वर्णित लवक, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पूरा वर्ण आ गया है, तो इसमें अ नहीं लगा है, पर मतलब कि ये रंगों से रिलेटेड होगा, इसमें रंग उपस्थित होंगे। ये क्या करेगा कि इसके कारण ही ये फलों को रंग प्रदान करता है, ठीक है। कारण बस है कि ये फलों को रंग प्रदान करता है, ये नहीं कि इसके कारण ही फलों का रंग हो जाता है, क्योंकि फलों में जो रंग पाया जाता है वो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग होता है, ठीक है। ये बस है फलों को रंग प्रदान करेगा, ठीक है, फलों को रंग प्रदान, फलों को रंग प्रदान होता है। और ये वाला leucoplast जो है ये करता है क्या, अस्थायी रूप से भोजन जमा करता है, और chloroplast के कारण जो है पौधों में रंग आता है, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं होना है, क्लो-, chromoplast के कारण होता है फलों में रंग और chloroplast के होता है पत्तियों में रंग, ठीक है। और इसमें जो है ऐसा ही एक लवक हम, हम में पाया जाता है, किसमें पाया जाता है, इंसानों में, एनिमल्स में पाया जाता है, जिसे हम कहते हैं क्या, मेलानिन, ठीक है। क्या कहेंगे दोस्तों, मेलानिन। मेलानिन के कारण ही क्या होता है कि जिसमें मेलानिन की मात्रा अधिक वो हो जाएगा मुझ जैसा काला, और ज़्यादा अधिक तो आप फिर देख लीजिए वेस्ट इंडीज़ के लोगों को, मेलानिन जितने ज़्यादा अधिक मात्रा होगा उतने ज़्यादा कालापन बढ़ता जाएगा, और जिसमें मेलानिन कम वो हो जाता है थोड़ा गोरा। लेकिन ये मेलानिन जो है ये इंसानों में होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यही मेलानिन जो है हमको स्किन कैंसर से बचाता है। सूर्य से आने वाली यूवी रेज से जो है उसे ये हमें प्रोटेक्ट करता है। कौन, मेलानिन। क्या कौन दोस्तों, मेलानिन, ठीक है, इंसानों में। और कैंसर से बचाव, ठीक है, कैंसर से, स्किन कैंसर से, स्किन कैंसर से ये हमें बचाता है, ठीक है। यूवी रेज को ये रोकता है उसके बाद ही। और जो ज़्यादा गोरे होते हैं वो अपना अपना देख लीजिए। अब हम देखते हैं कुछ ऐसे सेल्स जो एनिमल्स में भी पाए जाएंगे और कुछ प्लांट्स में भी पाए जाएंगे, ठीक है। इनमें से कुछ सेल्स जो हैं एनिमल्स में ही पाए जाएंगे और कुछ सेल्स जो हैं वो प्लांट्स में भी पाए जाएंगे, और कुछ जो हैं केवल और केवल एनिमल्स में ही पाए जाएंगे और कुछ जो हैं केवल और केवल प्लांट्स में ही पाए जाएंगे। तो इसके लिए हम एक ग्राफ बना लेते हैं, कोलैबोरेट ग्राफ, ठीक है, जो कि साझा करेंगे एक दूसरे को। एनिमल वाले ग्राफ को भी साझा करेंगे और एक तरफ से साझा करेंगे किसको, प्लानट, प्लांट, प्लांट वाले ग्राफ को भी, ठीक है, कुछ इस तरीके से ये रेडी हो गया। अब इसमें हम देखते हैं कि कौन सा केवल एनिमल्स में पाया जाता है और कौन सा केवल पादपों में पाया जाता है और कौन सा है जो दोनों में पाया जाएगा, ठीक है। ये वाला चैम्बर हो जाएगा ये एनिमल का, जिसमें आ जाएंगे हम आप, इसमें आ जाएगा प्लांट्स का, ठीक है। क्या आएगा दोस्तों, प्लांट्स। तो देखिए सबसे शुरू में इसमें जितने सेल्स पाए जाते हैं इनका आकार जो है वो छोटा होता है, और प्लानेट प्लांट्स में जितने सेल्स पाए जाते हैं इनका आकार जो है बड़ा होता है, ठीक है, मोर देन हम हमसे। इसमें जो वैक्यूल्स होते हैं, वैक्यूल्स होते हैं इसमें जो आ, पानी को स्टोर कर रखते हैं हमारे शरीर में होते हैं ना, इनमें भी वैक्यूल्स होते हैं। तो इन दोनों क्यों ना बीच में रख दिया जाए, जब इनमें दोनों में वैक्यूल्स हैं जो दोनों पानी स्टोर कर रखते हैं, तो इसका भी कारण है इनमें वैक्यूल्स का साइज जो है वो छोटा होता है, इनमें वैक्यूल्स का साइज जो है वो बड़ा होता है, इसी कारण से हम इसे बीच में नहीं रख पा पाएंगे दोनों में। इनमें जो है सेल्स का आकार गोल होता है, ठीक है, इनमें जो है सेल्स का आकार वो चौकोन होता है, ठीक है, चौकोराकार होता है, ठीक है। इसमें जो चलने के लिए क्या पाया जाता है दोस्तों, सीलिया और फ्लैजेला पाया जाता है, ठीक है, सीलिया फ्लैजेला पाया जाता है। और क्या पेड़ पौधे चलते हैं क्या एक स्थान से दूसरे, दूसरे स्थान पर, तो इसमें जो है सीलिया फ्लैजेला नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। इसमें जो है रंगों के लिए chloroplast पाया जाता है, ठीक है, जो इनको हरा रंग देता है, इनमें chloroplast पाया जाता है। और हमें नहीं पाया जाता है chloroplast, हमें पाया जाता है मेलानिन, ठीक है, हमें पाया जाता है क्या दोस्तों, मेलानिन। हमें जो है सेल डिवीजन के लिए पाया जाता है सेंट्रोसोम, ठीक है, हमें पाया जाता है क्या, सेंट्रोसोम। और इनमें पाया जाता है क्या, plastid, ठीक है, ठीक है, इस हमें पाया जाता है क्या, प्लास्टिक, नहीं नहीं, इसमें पाया जाता है सेल प्लेट, plastid तो हमारा लवक हो जाएगा, इसमें पाया जाता है सेल प्लेट, ठीक है, इसमें पाया जाता है दोस्तों क्या, सेल प्लेट पाया जाता है, ठीक है। हमें पाया जाता है क्या, lysosome, इनमें नहीं पाया जाता है। इनमें पाई जाती है क्या, कोशिका भित्ति, जिन्हें हम कहते हैं cell wall, ठीक है, cell wall पाया जाता है। और हमें जो है कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, जो कि सेल्यूलोज की बनी होती है, वो हमें सेल्यूलोज नहीं पाया जाता, क्योंकि सेल्यूलोज तो हमारे शरीर को पचा ही नहीं सकता है। अब देखिए दोनों को ही ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिससे हम या तो चल फिर सकते हैं और जिससे प्लानट प्लांट्स जो है वो बड़े हो सकते हैं। तो ऊर्जा के रूप में हमको क्या देता है, कौन किससे बनता है, mitochondria, ठीक है, mitochondria से ही हमको ऊर्जा निर्माण की आवश्यकता पड़ती है। अब इससे mitochondria है तो जाहिर सी बात है इसमें ऊर्जा परिवहन होगा, तो ऊर्जा परिवहन किसके द्वारा होता है दोस्तों, हमारे ब्लड्स में किस, किसके द्वारा द्वारा जाता है, गोल्जी बॉडी, ठीक है, गोल्जी क्या के द्वारा जाता है, गोल्जी बॉडी। और गोल्जी बॉडी है तो जाहिर सी बात है फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी होगा, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होने के कारण ribosome बन जाता है, और ribosome होगा तो ribosome हमें ribosome प्रोटीन के लिए होता है, तो हमको जो है ज़्यादा प्रोटीन की आवश्यकता है तो होती है, तो हमें जो है एटी एस प्रकार का ribosome होगा, ठीक है, जो कि हमको प्रोटीन के मदद बनाने में मदद करेगा। उसके बाद इस हम दोनों में ही पाया जाता है क्या, केंद्रक, क्या पाया जाता है दोस्तों, केंद्रक, न्यूक्लियस, जिससे कि डिसाइड होता है कि कौन से सेल्स जो हैं वो किस प्रकार से काम करेंगे, ये न्यूक्लियस से डिसाइड करता है, ठीक है। अब सेल्स में भी दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, दो प्रकार के सेल्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं दोस्तों, पहला prokaryotic, ठीक है, एक होता है prokaryotic और एक होता है क्या दोस्तों, eukaryotic, ठीक है। prokaryotic और eukaryotic, इसमें से हम किसमें आएंगे दोस्तों, prokaryotic नहीं, eukaryotic, ठीक है, हम आएंगे इसमें eukaryotic में। ये होते हैं अविकसित सेल होते हैं, अविकसित सेल होते हैं, और ये जो होते हैं विकसित सेल होते हैं, पूरी तरीके से विकास इनका हो चुका होता है शिशु से लेकर के पूरे बुढ़ौती तक, ठीक है, ये विकसित होते हैं। तो इसके अंदर जो आते हैं वो माइक्रोस्फीयर्स आते हैं, जिसे हम ठीक से देख भी नहीं सकते हैं, ठीक है, माइक्रोस्फीयर्स। और इसमें जो है सभी प्रकार के एनिमल आएंगे, सभी एनिमल्स, प्लैनेट्स, पादप जितने भी हैं वो eukaryotic के अंतर्गत आएंगे। इसमें जो है सारे सेल्स विकसित होते हैं, इसे हम नंगी आंखों से देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं, लेकिन प्रोकैरियोटिक्स को हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं, नहीं छू सकते हैं। अब पूछा जाता है, जाता है कि अपने ही समान संतान उत्पत्ति की क्षमता दोनों में होती है, लेकिन सबसे तेज कि, किस में होगी, prokaryotic में होगी या फिर eukaryotic में होगी? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा स्पीड होगा prokaryotic में, क्योंकि इसमें कोई भी जीवन चक्र नहीं चलता है, संतान उत्पत्ति के लिए किसी भी प्रकार का प्रजनन नहीं चलता है। ये जो है केवल सेल डिवीज़न करते हैं और एक से दो हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, एक से दो, खाली ये खुद को बांट देते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि पूरी पूरी प्रकार से सेल्स के बनने की प्रक्रिया होती है और इसमें कोई है कुछ है जो है महीनों और सालों का वक्त तो लगता है, तभी जाकर के एक शिशु उत्पन्न होता है, ठीक है। तो सबसे तेज prokaryotic में होती है। अब देखिए prokaryotic हमारे लिए जो है कुछ तरीके से घातक होते हैं, कुछ वायरसेस इसमें हमारे लिए घातक होते हैं, ठीक है। तो इसमें से किसी किसी में क्या मिल जाता है, इसको देखते हैं, ठीक है। ये हो गया prokaryotic सेल है, तो इसमें किसी किसी में, सारे सब में नहीं, किसी किसी में इसमें आ जाता है, पाया जाता है mitochondria, ठीक है, किसी किसी में पाया जाता है। और किसी किसी में पाई पाई जाती है क्या, कोशिका झिल्ली, ठीक है, कोशिका झिल्ली भी किसी किसी में पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। अगर कोशिका भित्ति पाई जाएगी तो फिर वो किसके बने होंगे, सेलुलोज के बने होंगे। जो ज़्यादा ज़्यादा ही मतलब मांसल रूप से जो वायरस होंगे उसमें जो है सेलुलोज की कोशिका भित्ति होगी, लेकिन इनमें जो है चलने के लिए क्या पाए जाते हैं, स्पाइक प्रोटीन। क्या पाए जाते हैं दोस्तों, स्पाइक प्रोटीन। जैसे कि हमारे कोरोना वायरस में स्पाइक प्रोटीन है, ठीक है, जैसा कि ये कोरोना, तो इसके चारों ओर जो था ये स्पाइक प्रोटीन था, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, ये सारे थे, ये स्पाइक प्रोटीन थे, ठीक है। हमारे कोरोना वायरस में स्पाइक प्रोटीन ही था। और उसमें इसमें किसी में पाया जाएगा फिर क्या ribosome ही पाए जाते हैं किस, और न्यूक्लियस तो पाया ही जाएगा, यही तो न्यूक्लियस काम करता है कि आप ये बनाओ और ये बनाओ। और इनमें जो है सब में mitochondria नहीं पाए जाएंगे, ठीक है। और जिनमें mitochondria नहीं पाया जाता है उसमें जो है पूरी तरीके से cell wall भी विकसित नहीं होगा, ठीक है। और cell wall भी विकसित नहीं होगा तो फिर ये क्या है कि सांस नहीं ले पाएंगे। अगर mitochondria नहीं होगा तो फिर ऊर्जा नहीं बनेगा, ऊर्जा नहीं बनेगा तो फिर ये सांस नहीं ले पाएंगे। तो इनमें जो सांस लेने के लिए क्या हो जाता है, वो होता है जीव द्रव्य। जीव द्रव्य देखिए कंपलसरी है, वो सब में होगा, हमें भी होगा, पादपों में भी होगा और वायरसेस में भी होगा, जीव द्रव्य होगा ही होगा। इसी जीव द्रव्य के जरिए जो है ये सांस लेते हैं। अब देखिए इसमें क्या है कि ribosome है, किसी किसी mitochondria नहीं है लेकिन ribosome है। तो ribosome क्या करता है कि यही जो है प्रोटीन बनाएगा, तो इनको जिंदा रखने के लिए क्या काम आएगा, फिर उस समय ऊर्जा कौन देगा उनको, प्रोटीन देगा। और इनमें जो ribosome पाया जाएगा वो होगा वो सेवेंटी एस प्रकार का होता है, ठीक है। और इसमें जो है विकसित सेल होंगे वो किसके होंगे, सेलुलोज के होंगे, वो, वो सेल जो है कोशिका भित्ति का काम करेंगे, ठीक है। और इसमें जो है cell wall पाया जाएगा, ये वाला जो cell wall है ये वाला पाया जाता है वो पेप्टो पेप्टोग्लाइकेन, ठीक है, पेप्टोग्लाइकेन, पेप्टोग्लाइकेन प्रकार का इसमें cell wall पाया जाता है। और इसमें किसी किसी में जो mitochondria नहीं पाए जाएंगे तो उसमें जो है सांस लेने में फिर दिक्कत होगा, तो वो पाए जाएंगे किसमें, फिर लेंगे सांस जीव द्रव्य से लेंगे, ठीक है, जीव द्रव्य। और ये जीव द्रव्य जो है सबसे सब में ही होगा और न्यूक्लियस भी कंपलसरी होगा। और इसी न्यूक्लियस के कारण होता क्या है कि ये अगर कोरोना वायरस का आ, सेल है, इसके अंदर भी न्यूक्लियस है और इसके अंदर भी ribosome है। ribosome क्या कर रहा है कि प्रोटीन बना रहा है और न्यूक्लियस क्या कर रहा है कि इसको जानकारी दे रहा है कि आपको क्या बनाना है। ये कोरोना वायरस जब हमें इंटर कर जाता है तो ये बहुत ज़्यादा छोटा होता है, ये जा कर के सीधे सट जाता है किसमें, ये सट जाता है ये सेंट्रोसोम में, ठीक है। सेंट्रोसोम में जब ये सट जाता है जा कर के, तो सेंट्रोसोम का काम क्या है कि ये भाई अपना जो है सेल डिवीज़न कर रहा है, कुछ ना कुछ बना ही रहा है। तो इस सेंट्रोसोम में जाकर सट जाता है तो इसमें का न्यूक्लियस क्या कहता है कि हम ही हैं, मैं ही हूँ ओरिजिनल न्यूक्लियस। फिर ये बना करता है कि जल्दी से जल्दी प्रोड्यूस करो आप कोरोना वायरस को, ठीक है। तो इस प्रकार से फिर जो है सेंट्रोसोम लगातार बनाता जाता है, बनाता जाता है। और एक टाइम पे जब lysosome को पता चलता है कि ये हमारे लिए घातक है तो ये lysosome फटने लगता है। तो ये lysosome फटता है किस लिए कि ये इस, इस कोरोना वायरस को मार सके, लेकिन जब ये फटता है तो सारे के सारे जो है इसके साथ जल के ख़त्म होने लगते हैं। यही कारण है कि हमारी ही सेल्स जो है हमारे शरीर को क्षति अंदर से पहुंचाती चली जाती है, ठीक है। और ये कोरोना वायरस जो है सीधे सीधे हमारे गले से लेकर के फेफड़े में उतर जाती है, पेट में नहीं जा सकती, क्योंकि पेट में है कौन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ना, वहाँ जाते के साथ ये जल जाती है। इस कारण से ये जो है पूरा पूरा हमारे सॉफ्ट फेफड़े में उतर जाती है, जिससे कि वहाँ पर ये आसानी से अपने कार्य को कर सके, ठीक है। तो बस सेल में आज इतना ही रहेगा, जिसमें हम लोगों ने थोड़ा सा टेम्पोररी रूप से दोनों को देख लिया है, एनिमल और प्लांट्स को। आगे चलते हुए जब हम बॉटनी ब्रांच में भी चलेंगे तो प्लांट्स के बारे में हम अच्छे से पूरी जानकारी लेते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।